अर्च की यह चाय में पढ़ती है चीनी और आज मैं खाऊंगे स्वारा को स्वारा कोट मेरी तो बाइस यही रहा मेरा मिनी के चल वाव मैंना स्टार क्लस की बहुं देख रहे हो किता सजदस के काम कर रहे है है उसमेरि गजिक जाल लेखे में के देखी पानी जी को डालें फार vintage चाई के पती जी ठेलेंगे चीन से आय error by अर्भ झालेंगे और फिर नूत सपाविया और पर सही इतना तड़ पाएंगे कि वह पक्या मुटी हमारा चाय बन जाव तब ही हमारी चाई गिलास में जा रही है अरे यह आए जमारे आए पार ना चाहर चलो उपकर में से चने निकाल देते हो और खाली तैस्पर चुड़ा बूछ लिए वज़ा जा चलो आए कि अचलते हुजें पिसी कौन था मैं थी तुम थी मैं थी तुम थी कौन था कौन था कौन था कौन का था तो ब्रेफास्ट में मैं बनाने जा रही हूँ यह मीनी सा पोजन फूर्ट अभी मैंने ले लिया है तेल इसमें टालती है अरे निकल जाए वाव दिखी गाइस किते अच्छी तरीके से इसे पैक किया गया है इसमें बहुत ही क्यूट लगा है वाव इसमें किते स्माल है और कितने कम इसमें मेरा ब्रेफास्ट इत्ते से फूर्ट में क्या होगा बहुत ही है तो कम है मेरे लिए तो गाइस अभी माले मिनी मिनी फ्राइज रैडी हो गया है दो मैंने कटोरी खांगी बर पैट इत्ती इत्ती कटोरी चलो अब इसे त्यार लेकिए कैचप के साथ खाते हैं मजे से ता यम्मी लग रहा ना मिनी मिनी क्यूट सा लग रहा है चाहे पेट भरे ना देखो गाइब किते स्मॉल लाइंट कोई साइज भी नहीं है हाथों में फूरे इतने चोटे इतने बड़े बड़े हाथ और उन मैंतो ना दोन ग तोर इक्याथ एक खाले कर दोगा है इतने कम मैं है कौन ही लोग कहाँ से आते ही इनके बास रहने को घर है ना रोजगार है और सुबा तो सुबा जाए और रौजन फूड है और मुझे ना बूझे तो मुझे लग लग लगी थी वच्छा था इसलिए मैं में लेज और मीनी किटकेट चॉकलेट और कोक अब खाना जारी हूं सबसे वहले हम लेज खाते हैं कौन सीग्रेट में गड़ती हूं यह देखिया हमारे मीनी लेज अरे गिरी हुपा जाए इसमें डालते हैं काफी यमी है हमें बाहर से तो मिलती नहीं बड़ी मिलती इसलिए हमने कोक लेली और यह बॉटल थी मारे पास इसमें डाले आपको कलर भी चेज लग रहा होगा बड़ी कोक ही है खताब और यह क्या अब दो बूंदे बड़ी सिरिप मेरे मूँ में मेनी में तो मेनी खाना पड़ेगा इसे खाते हैं और रप पर देखते हैं अज मेरा सुबा से पेटने बड़ा पर फिर भी मैं थोड़ी थोड़ी देर पर खा लेती हुए तो आपको पते यह बार इतनी जाद अगर में हो रही है न इसलिए मैं आइस्क्रीम खाने जाहरी हूं यह रही हमारी मिनी सी आइस्क्रीम रिच के अंदर से निकाली है भी मैंने हम बहुत छोटे हैं सर आपकी सामने यह तो सब कुछ बहुत ही बहुत ही नीचा गाइस देखिए आज मैं पूरा एक डपा ऐस्क्रीम खाऊंगी वो भी अकेली वाह इत्ती सी यह पर इत्ती टेस्टी लग रही है ना पर फ्रेंट्स अभी तो मैंने नहा लिया क्योंकि बहुत दी जादा गर्मी हो ली थी ना तो अभी मैं डिनर करने चाहरी हूं बहुत ही देज़ भूक लग रही है इसलिए मैंने सुच आज आलू के प्राटी आते है तो चलिए भी बनाते हैं देखिए इसमें हमारा हटा बड़ा है नीनी सी टोरी में हम इत्ता सा हटा लेंगे और इससे थोड़ा हटे में लगाएंगे आज देखिए कित्रा चोटा सा है यह हम ऐसे बेलना पकड़ देयां और इसे दो उगलियों से पर अच्छी तरह से बन रहा है गोल हो जाए बस यह है थोड़ा और लगा लेते हैं ताकि चिपकना जाए नीचे वाव गाइस गोल हो रहा पूरा ज्यादा बिक पिली बनाएंगे तो देखिए पूरा गोल आया है तो अभी हम इसे बनाते हैं हमें इसे गन्ना बढ़े है देखिए पकर आया है तो अभी इसमें यह भी डगा देते हैं तो गाइस देखिए मैंने पूरी एकना भर के पराठे बना लिया है और साथ में दही लिया है तो चलिए अभी इसको खाते हैं यह इतने छोटे हैं एक ही बार में एक पराठा कहा हो जाएगा पर बहुत ही टाइनी है पर सुबह से जितना भी खाया न उससे तो कुछ भी नहीं बरा पेट इससे थोड़ा था फिर भी भर जाएगा तो बाई गाई इसे के साथ मेरा यहीं पर चैलेंज खतम होता है अगर आपको मेरा चैलेंज अच्छा लगा तो लाइक करना और शेयर करना और कमेंट बॉक्स में जरूर बिताना कि हम अगला चैलेंज कौन सा करें बाई बाई गाई थांक्यू सो मच पर वाचिए